Assalamualaikum Welcome to SDMES Boys English Medium Primary School Standard 2 Today our subject is GK यानकी General Knowledge Okay Our topic is Interesting Animals तो बेटा आज हम GK में Interesting Animals के बारे में Learn करेंगे Okay So let's start दिखा आपको पिच्चर दिख रहा है आपको समझ में आ रहा है ये तो Australian Animal है तो क्या लिखा है इसने I have a pouch in which I carry my baby I am मतलब यहाँ पर उसका जो है यहाँ पर pouch होता है तो यहाँ पर उसका बेबी कैरी करता है और ये ज़्यादा तर Australia Australian Animal है ये ये से हम क्या कहेंगे I am a kangaroo मतलब ये है kangaroo ओके ये Australian Animal है वो जो पाउच रखता है और उसके बेबी को यहाँ पर यहाँ पर वो कैरी करता है तो ये है kangaroo ओके नाइक्स देखो ये पिक्चर देख रहा है बिटा आपके पास गर पे टॉइज में भी ये चीज होती है तो ये है पांडा ये आपर क्या लिखा है I have large black patches around my eyes देखा आपने इसके eyes के पास patches है and ears and on my body I eat mainly bamboo leaves मतलब जो है वो bamboo leaves जो होते है मतलब पत्ते जो होते हैं यही काता है तो ये है पांडा I am a panda I have large black patches जो इसके eyes पर है न बिटा देखो around my eyes and ears उसके कान के पास उसके आप के पास और उसकी पूरी body पर ऐसे patches जो है black black और ये क्या खाता है bamboo leaves ओके ये खाता है bamboo leaves उसका नाम है panda ओके समझ में आए बिटा next देखो ओ ये तो mostly आप सब ने देखा होगा ना देखो I have a hard shell that protect me like a shield I can lie for more than hundred years I am a tortoise तो इसमें क्या लिखा है कि उपर का जो इसका जो shape है हो कैसा होता एकदम hard होता है और ये hundred years से भी ज़्यादा ये जी सकता है मतलब इसकी lives इतनी है और ये कैसा एकदम hard है देखा बिटा आपने तो ये है tortoise ये आपको ज़्यादे तर पानी में देखने मिलेंगे रिवर में है या फिर पॉंड में मिलते है और क्या सी में मिलते है ये जारे चीज जो है tortoise है इसका नाम है tortoise ओके I have eight arms and three heart I am an octopus तो देखो ये कैसा ये भी शी में रहता है ज़्यादा तर समुंदर में होता है तो ये इसके arms कितने है eight arms है और इसके heart कितने है तीन heart है what is his name octopus क्या है octopus ओके ओ ये तो आप सबने देखा ही होगा ये क्यों क्या है I am a tallest land animal I spend most of time life standing up मतलब ये ज़्यादा तर कितना लंब आ है इसकी आप नेक देख रहो कितनी लंबी है और ये height में बहुत बड़ा होता इसका नाम है giraffe I am a giraffe सबसे लंबा animal है most of line मतलब ये ज़्यादा तर standing up में ही life इसकी जाती है इसका नाम है giraffe ओके बिटा समझ में आया I am a tallest land animal I spend most of life standing up and I am a giraffe ओके समझ में आया next देखो ओ ये तो अपने zoom में देखा होगा ना देखो I am the king of the jungle कौन है अपने king of the jungle lion I can sleep for up to 20 hours a day मतलब वो 20 गंटे से ज़्यादा सोता है इसका नाम है lion वो तो आप सबने तो lion देखे ही होंगे mostly अब तो इंडिया में भी मतलब गुजराद में भी है आपने देखा होगा गीरी का जंगल है हमारे यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपने live बिटा आप सबने live lion को तो देखा ही होगा पर इसके पास नहीं जाना है हाँ बिटा ये है lion L I O N lion ओके तो वीडियो को लाइक करना है सब्सक्राइब करना है कुछ समझ में नहीं है तब फोन करके पूछना है और आपको मैं जो बेज दी हूँ जिरा अप लाइन ये सारे animals वो आपको फाइटाइम्स अपनी रफ बुक में लिखना है ओके बेटा अलाफीज